हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev latest job update में। दोस्तों अभी एक रिक्रूटमेंट की शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुई है, बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट है दोस्तों, बहुत ज़्यादा सीट है। टोटल सीट जो है, नंबर ऑफ सीट दोस्तों सैंतालीस सौ, मतलब फोर्टी सेवन हंड्रेड रिक्रूटमेंट है दोस्तों। इसमें जूनियर इंजीनियर की रिक्रूटमेंट है और आपकी जो नॉन टेक की रिक्रूटमेंट है, मतलब बहुत सारे रिक्रूटमेंट निकल के आ रहे हैं। आपने डिप्लोमा कर रखा तब भी एलिजिबल, आईटीआई कर रखा तब भी एलिजिबल हैं, बीटेक कर रखा तभी आप एलिजिबल हैं, या आपके पास और किसी तरह की ग्रेजुएशन की डिग्री है तब भी आप एलिजिबल हैं। तो दोस्तों वीडियो को, ये जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है इसके बारे में हम टोटल बताएंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको ऐसी लेटेस्ट वीडियो इस चैनल पर मिलती रहती है। तो दोस्तों जो रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है बेसिकली ये एफसीआई के अंतर्गत आ रहा है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के अंतर्गत आ रहा है दोस्तों। ये जो शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है पाँच मई को रिक्रूटमेंट जारी हुआ है, अभी बहुत लेटेस्ट रिक्रूटमेंट है दोस्तों। ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है, बहुत जल्द ही ये रिक्रूटमेंट निकल के आने वाली है। तो टोटल जो नंबर ऑफ सीट यहाँ पे है दोस्तों फोर्टी सेवन हंड्रेड प्लस सीट है दोस्तों, फोर्टी सेवन हंड्रेड प्लस रिक्रूटमेंट है ये टेक्निकल और नॉन टेक दोनों के लिए, जबकि यहाँ पे बहुत अच्छी रिक्रूटमेंट है टेक्निकल के लिए। तो हम टेक्निकल की बात कर लेते हैं, अगर आप कमेंट करेंगे तो हम नॉन टेक के बारे में भी बता देंगे। तो दोस्तों ये रिक्रूटमेंट बेसिकली कैटेगरी टू, थ्री और फोर के लिए आ रही है। तो हम बताएंगे कैटेगरी टू में क्या होता है, कैटेगरी थ्री में कौन सी एलिजिबिलिटी मांगी जाती है और कैटेगरी फोर में क्या मांगी जाती है। तो दोस्तों अगर हम पहले कैटेगरी टू की बात कर लें, कैटेगरी टू की रिक्रूटमेंट थोड़ा ये दोस्तों शॉर्ट नोटिफिकेशन ब्लर है, लेकिन मैं आपको क्लियर समझा दूंगा, कोई इशू आपको होने वाली नहीं है। तो ये कैटेगरी टू की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो आपकी रिक्रूटमेंट है वो टोटल देखिए यहाँ पे दी गई है, हर डिपार्टमेंट वाइज अलग अलग। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों डिप्टो, यहाँ डिप्टो की रिक्रूटमेंट, अब इसके लिए भी दोस्तों आपका टेक्निकल डिग्री मांगा जाता है। यहाँ पे जो टोटल सीट है इसके लिए वो तीन सीट है दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए जो नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है टेक्निकल के लिए, यहाँ पे टोटल सीट सोलह है। अब इस टेक्निकल जो दोस्तों कैटेगरी टू की रिक्रूटमेंट होती है इसके लिए आपके पास बी बी टेक होना चाहिए। बेसिकली ये इस कैटेगरी टू में बी बी टेक वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। अब ये टेक्निकल अभी इसमें सोलह सीट है, अब ये कंफर्म अभी नहीं किया गया इस टेक्निकल सोलह सीट में सिविल की भी है, इलेक्ट्रिकल की भी है या मैकेनिकल की भी है। तो ये सोलह सीट अभी टेक्निकल लिख के आया हुआ है। अब नेक्स्ट रिक्रूटमेंट अगर सिविल की बात करें तो यहाँ पे दो सीट है दोस्तों, और ई एंड एम मतलब इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए यहाँ पे देखिए एक सीट है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे जो अगर हम टोटल सीट की बात कर लें तो टोटल सीट इसमें जो है दोस्तों थर्टी फाइव सीट होने वाली है, मतलब टोटल नंबर ऑफ सीट थर्टी फाइव यहाँ पे होने वाली जो आपका बी बी टेक वालों के लिए है। अब हम आगे बात करते हैं दोस्तों, ये हो गई कैटेगरी टू की बात। अगर हम बात करें कैटेगरी थ्री, अब यहाँ पे कैटेगरी थ्री में आपका जो क्वालिफिकेशन मांगा जाता है दोस्तों वो डिप्लोमा मांगा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने B B tech civil electrical electronics किसी ब्रांच से किया तो एलिजिबल है, आपने डिप्लोमा किया है किसी ब्रांच से civil electrical mechanical electronics C S किसी से तो आप एलिजिबल हैं। इसी तरह आईटीआई के लिए भी सारे ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो दोस्तों और नॉन टेक के भी रिक्रूटमेंट है, टेंथ का भी है, ट्वेल्थ का भी है और आपका ग्रेजुएशन का भी है। तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कैटेगरी थ्री की, जिसमें आपका डिप्लोमा एलिजिबिलिटी मांगी गई है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर कैटेगरी थ्री थ्री में बात कर लें तो यहाँ पे देखिए जो पहली सीट है दोस्तों यहाँ पे रिक्रूटमेंट टेक्निकल की है। अब इसमें अभी दोस्तों ये डिपार्टमेंट वाइज कंफर्म नहीं किया गया किस किस डिपार्टमेंट में इसमें कितनी सीट है। तो इसमें जो टोटल सीट है भाइयों बहनों यहाँ पे बहुत ज़्यादा सीट है, पाँच सौ इक्यासी सीट है। तो अब ये अभी कंफर्म किया जाएगा सिविल की इसमें कितनी सीट है, जब फुल नोटिफिकेशन आएगा आपका इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स या सीएस की कितनी सीट है। अब नेक्स्ट रिक्रूटमेंट की अगर हम बात करें जी sorry JE electrical and mechanical की, तो यहाँ पे देखिए टोटल सीट आपका बारह है। और अगर हम जेई सिविल की बात कर ले तो यहाँ पे टोटल सीट थर्टी टू है दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए आपका स्टेनो ग्रेड टू का है, ये बेसिकली आपका नॉनटेक के लिए है। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे, यहाँ देखिए डिप्टो का जो रिक्रूटमेंट है यहाँ पे इसके लिए आपका जो टोटल नंबर ऑफ सीट है ग्यारह सौ अठहत्तर। तो इसमें टेक्निकल नॉन टेक दोनों मांगा जाता है बेसिकली दोस्तों। तो ये देखिए अभी जब फुल नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज भी बता देंगे। यहाँ पे जो टोटल सीट दोस्तों है कैटेगरी थ्री में, जिसमें आपका डिप्लोमा एलिजिबल किया जाता है, यहाँ पे पच्चीस सौ इक्कीस सीट है। अब हम आगे बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों कैटेगरी फोर की जो वॉचमैन की रिक्रूटमेंट है, यहाँ पे देखिए स्टेट वाइज रिक्रूटमेंट दिया गया है आपका। इसमें आपको इंटर वाले भी, ट्वेल्थ वाले भी एलिजिबल होते हैं, आईटीआई वाले भी कैंडिडेट होते हैं और ग्रेजुएशन वाले भी एलिजिबल होते हैं। अब यहाँ देखिए पंजाब के लिए अलग सीट है, आठ सौ साठ सीट है, हरियाणा के लिए अलग है छः सौ है, यूपी के लिए चार सौ ग्यारह है, राजस्थान के लिए दिया गया। तो मतलब इसी तरह सारे स्टेट के लिए भी यहाँ पे सेपरेट रिक्रूटमेंट इसमें मिल जाएगी। तो दोस्तों ये था अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन। जब आपको फुल नोटिफिकेशन इसका जल्द आएगा तो हम आपको उसका वीडियो पूरा बना के आपको बता देंगे, उसमें जो भी डिटेल रहेगा। तो दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि मतलब फोर्टी सेवन हंड्रेड आपका सैंतालीस सौ प्लस वैकेंसी आने वाली है एफसीआई में। तो आप अपनी तैयारी को अच्छे से रखिए क्योंकि रिक्रूटमेंट बहुत ज़्यादा है। आपने बी बी टेक कर रखा है किसी ब्रांच से या डिप्लोमा कर रखा है किसी ब्रांच से, तो आप सारे कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो दोस्तों आई होप ये शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।